डाटा स्ट्रक्चर्स के लिए आवश्यकता। कोई समाधान तब उपयुक्त कहा जाएगा जब वह प्रॉब्लम को वांछित संसाधन के भीतर समाधान कर सके। हार्डवेयर को प्रभावी रूप से उपयोग करने की आवश्यकता, इंसर्शन, डिलीशन, अपडेट, सर्चिंग जैसे ऑपरेशंस करना आसान करें। किसी प्रॉब्लम के समाधान के लिए डाटा स्ट्रक्चर का चयन करते समय आपको इन तीन चरणों का अनुपालन करना चाहिए। अपनी प्रॉब्लम के विषय में सपोर्ट करने वाले आधारभूत या बेसिक ऑपरेशन निर्धारित करने के लिए प्रॉब्लम का विश्लेषण करें। आधारभूत ऑपरेशंस के उदाहरण हैं डाटा स्ट्रक्चर में डाटा आइटम को इंसर्ट करना, डाटा स्ट्रक्चर में डाटा आइटम को डिलीट करना तथा विशिष्ट डाटा आइटम की खोज करना। प्रत्येक ऑपरेशन के लिए मूल बाध्यता निर्धारित करना। उस डाटा स्ट्रक्चर का चयन करें जो इन ज़रूरतों को आसानी से पूरा कर सके। जब आपको डाटा स्ट्रक्चर का चयन करना हो, तब स्वयं से पूछें, क्या सभी डाटा आइटम डाटा स्ट्रक्चर में आरंभ में इंसर्ट किए गए थे या अन्य ऑपरेशंस के बीच में इंसर्ट किए गए हैं? सक्षम इंप्लीमेंटेशन करने के लिए डायनामिक एप्लीकेशंस की अपेक्षाकृत स्टैटिक एप्लीकेशंस, जहां डाटा आरंभ में लोड किए जाते हैं और कभी परिवर्तित नहीं होते, को विशेष रूप से साधारण डाटा स्ट्रक्चर्स की आवश्यकता होती है। क्या डाटा आइटम डिलीट किए जा सकते हैं? यदि हाँ, तो इससे इंप्लीमेंटेशन और अधिक जटिल होने की संभावना होती है। क्या समस्त डाटा आइटम स्पष्ट रूप से डिफाइंड ऑर्डर या परिभाषित क्रम में प्रोसेस किए गए हैं या विशिष्ट डाटा आइटम सर्च किए जा सकते हैं? रैंडम एक्सेस सर्च में सामान्यतः अधिक जटिल डाटा स्ट्रक्चर्स की आवश्यकता होती है।